यह एक एक सेक्शन काटा हुआ है जिसमें यह 500 पाइप पानसो के कॉलम दिखाया हुआ है कॉलम का साइज 500 पाइप पानसो है यह यह कॉलम है आपका सिंपल पाइप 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 सो कि इसके अंदर चार बोल्ट दखाए हुए है कि और बोल्ट का कि इस साइड में 75 एसक्यू चार नंबर बोल्ट है पचेतर एसक्यू वाई 200 डीप पॉकेट फुर टॉंटिफाई बोल्ट मतलब यह चार बोल्ट जो हैं एक दो तीन चार बीश डाया की हैं और इसका पॉकेट कितना रहेगा 200 एमेंएंब जितना भी डाइमेंड से रहेगा वह उनका सेंटर सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस लिएट सो एमेंएंब इधर भी डिएट सेंटर अब अगर देखें इसका सेंटर यह तो प्लान होगया कि सेक्षन पर आते हैं वोल्ट के यह वोल्ट का सेक्षन दखाया हुए हुए है इसमें सबसे उपर से देखें तो थ्रेडड लेंथ एक सो पचीस एमेंएं यह चूड़ी जैसे बोलते हैं जिसमें बोल्ट करता है तो यह अपना 125 एमेंएं उसके नीचे यह दिखाया है 50 mm ग्राउट ग्राउट करेंगे मतलब कॉंक्रीट सी ना करके सिक्का ग्राउटिंग मिट्रियल जो आता है उससी ग्राउट करेंगे इसको 50 mm फिर और नीचे चलते हैं तो यह पॉकेट दिखाया हुआ है यहां सी यहां तक पॉकेट रहे गई है और इसका जो लेंद्ध है ग्राउटिंग के नीचे इसका लेंद्ध रहने वाला चार्च में चार्च में और नीचे आने पर यह सिश्टी एसक्यू 10 mm थिकने इसका यह कुछ यह प्लेट रहेगा और उसके नीचे यह 25 mm डेफ्थ रहेगी तो बोल्ट की डिटेलिंग है अब अगर प्रक्टिकली इसको देखें यह उस प्लेट कर थिकनेस लिखा है 10 mm थिकनेस रहेगा यह जो प्लेट लगा हुआ है नीचे अगर प्रक्टिकली इसको देखें तो देखें थ्रेडिंग है यह बोल्ट इसमें लगा है बोल्ट नहीं होगा तो यह थ्रेडिंग हो गया चूड़ी यह हो यह चूड़ी हो गई इसके नीचे यह आपका पॉकेट हो गया पॉकेट के बाद यह बोल्ट हो गया 400 यह नीचे की प्लेट हो गई और यह नीचे 25 mm जो दिया है नीचे का यह 25 mm हो गया देखें एक बार पॉकेट यह 10 mm तेकन इसका प्लेट रहे गया यह सबसे नीचे 25 mm जो गया चार स्वेस का डेफ्थ हो गया जो कॉंक्रीट में कॉलम में हम इंसेट करेंगे अंदर यह पॉकेट हो गया जो दखाए थे 50 mm का यह इधर इसको ग्राउटिंग करेंगे यह उपर 125 का थ्रेट हो पॉकेट